तो दोस्तो आपकी शादी हूँ चुके है और अब आप marriage certificate बनवाना चाहते हो तो दोस्तो government ने एक portal जारी किया है जिससे आप online ही marriage certificate को बनवा सकते हो जियां दोस्तो आपको कहीं पर भी नहीं चाना आप अपने mobile से या फिर computer से आसानी से marriage certificate online बनवा सकते हो marriage certificate बनने के पाद आपके घर तक by post भी भी भीज़वा दिया जाएगा जियां दोस्तो totally online process है तो क्या है online process उसका पूरा detail में यहां पर आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो अपने mobile या फिर computer में Google को open कर लेना है यहां पर search में लिखना है service plus और enter कर देना है तो दोस्तो यहां पर आपको पहली website सो होगी service plus dash metadata based application इस वाले option पर click कर देना है website open हो चुकी है तो दोस्तो सबसे पहले हमें यहां पर अपना जो account है वो create करना है तो register वाले option पर click कर देना है तो यहां पर हम click करेंगे register करने के लिए यहां पर सबसे पहले आपको full name में अपना पूरा name हो fill up कर देना है यहां पर नीची अपना email id डाल देना है उसके बाद नीची अपना mobile number fill up कर देना है उसके बाद नीची अपना password fill up कर देना है password आप में यहां पर जो criteria पर दिया गया उसकाब से डाल सकते हो यहां पर आपको अपना State करने के बाद नीची आना है यहां यहां पर चुम सबमिट वाले option पर क्लिक करना है दो यहां पर आपके email ID और mobile नमर पर Ηमेल ID का OTP डाल देना है मोबाइल OTP में mobile का OTP डाल देना है और validate वाले option पर click करना है जिसे आप यहाँ पर click करते हो आपका registration हो complete हो जाएगा दोस्तों इसके बाद यहाँ पर login वाले option पर click करते हैं यहाँ पर login ID में email ID डाल देना है और यहाँ पर password डाल देना है अभी नीचे view all availability services वाले option पर click कर देना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको सारी services है वो शो हो जाएंगी दोस्तों तो यहाँ पर आपको इतनी सारी services मिल रही है यहाँ पर आपको search करना है marriage certificate तो दोस्तों यहाँ पर देखो marriage registration certificate यहाँ पर show हो रहा है इसके उपर हम click कर देंगे पर बता देता हूँ तो जिसका application आप कर रहे हो उनका name यहाँ पर पूरा fill up कर देना है सबसे पहले उसके बाद यहाँ पर address fill up करना है उनका mobile number यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर email ID डाल देना है अभी तोस्तों main चीज़ यहाँ पर हस्बन detail तो यहाँ पर husband की details पूरी fill वैल देना है असिवन के father का name यहाँ पर fill up कर देना है husband के माताजी का name यहाँ पर डाल देना है अस्वन का date of birth यहाँ पर fill up कर देना है उसके बाद नेशनालिटी में यहाँ पर इंडियन सिलेक्ट कर लेना है उसके बाद अगर आप PPL धारक है हस्बन तो यहाँ पर Yes पर क्लिक करना है Otherwise No वाले option पर क्लिक कर देना है उसके बाद हस्बन का धर्म कौन सा है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है इसके बाद दोस्तों email id यहां पर fill up करतेना है mobile number यहां पर डाल देना है और husband का पूरा address है वो यहां पर fill up करतेना है उसके बाद नीचे country कौन सा है वो यहां से select कर लेना है country select करने के बाद state है वो select कर लेना है उसके बाद दोस्तों नीचे आना है सेम उसी तरह से wife का detail भी यहाँ पर fill up करना है wife का पूरा name यहाँ पर डाल देना है wife के father का name यहाँ पर fill up करना है wife के माता जी का name यहाँ पर fill up करना है wife का date of birth यहाँ पर fill up करना है उसके बाद nationality यहाँ से select कर लेनी है यह अगर BPL धारक है तो yes पे click करना है otherwise no big click कर देना है wife का धर्म यहां से आपको select कर लेना है wife का email id यहां पर डाल देना है उसके बाद mobile number यहां पर डाल देना है wife का पूरा address यहां पर आपको fill up कर देना है उसके बाद country यहां पर fill up करना है और state यहां से select कर लेना है दोस्तो ये सारी details select करने के बाद नीचे आना है नीचे यहाँ पर दोस्तों आपको marriage की details डालनी है तो आपका marriage कौन सी date को हुआ था date यहाँ से select कर लेना है date select करने के बाद place of marriage यहाँ पर डाल देना है जहाँ पर शादी हुई है और उसके बाद यहाँ पर शादी हुई उसका पूरा address यहाँ पर mention कर देना है यहाँ पर आपको कौन सी country में शादी हुई वो select कर लेना है कौन से state में शादी हुई वो select यहाँ से कर लेना है यह सारी details फिल अप करने के बाद नीची आना है, नीची यहाँ पर पूछ रहा है कि आपको जो मेरे certificate है कौन से address पर चाहिए wife के address पर चाहिए तो पहला option select कर लो, husband के address पर चाहिए तो आपको दूसरा option select करना है और अपने विवा स्थान पर चाहिए तो तिसरा option, तो यहाँ पर आपको fill up का देना है, दूसरा witness का name यहाँ पर fill up का देना है उसका address यहाँ पर डाल देना है तिसरे witness का name यहाँ पर fill up का देना है और उसका जो address यहाँ पर fill up का देना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर photograph and signature को upload करना है तो उसकी भी details fill up करनी है तो दोस्तों यहाँ पर पती का जो फोटो है वो यहाँ पर डाल देना है यहाँ पर browse पर क्लिक करके upload करना है wife का फोटो यहाँ पर upload कर देना है एक couple फोटो है वो यहाँ पर आपको upload करना होगा उसके बाद शादी का कोई एक फोटो है वो यहाँ से select करके upload करना है उसके बाद दोस्तों सादी का दूसरा कोई भी फोटो यहां पर अपलोड करना है दो फोटो अपलोड करने है उसके बाद पहला जो विटनेस है उनका फोटो यहां से सिलेक्ट कर लेना है दूसरे विटनेस का फोटो यहां पर अपलोड कर देना है उसके बाद तीसरे witness का photo है, वो यहाँ पर upload कर देना है उसके बाद wife का signature यहाँ पर upload करना है husband का signature है, वो यहाँ पर upload करना है witness 1 का signature यहाँ पर upload कर देना है witness 2 का signature यहाँ पर upload कर देना है और witness 3 का signature यहाँ पर upload कर देना है इस सारी details upload हो जाने के बाद नीचे आना है declaration है इसको पढ़ना चाहो तो ठीक है otherwise नीचे scroll करना है नीचे scroll करने के बाद यहाँ पर apply to the office तो दोस्तों यहाँ पर जब आप सारी details fill up कर दोगे तो यहाँ पर office के details से automatically आ जाएगी यहाँ पर आपको fill up नहीं करना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर जो capture show हो रहा है capture यहाँ पर fill up कर देना है capture fill up करने के बाद submit वाले option पर click कर देना है तो दोस्तों जैसे आप submit वाले option पर click करते हो आपका application हो submit हो जाएगा उसके बाद आपका application हो review में जाएगा जैसी आपका application हो अप्रूव हो जाता है तो आपका marriage certificate हो बन जाएगा और उसके पाथ जो भी आपने address चुना है उस address पर आपका marriage certificate है वो घर तक by post deliver किया जाएगा छहां दोस्तो आप online status भी यहाँ पर देख सकते हो view status भी क्लिक करके आप अपना status भी देख सकते हो तो दोस्तो इस तरह से आप अपना marriage certificate online अपलाई कर सकते हो यह service अभी कुछ ही state में start हुई है दोस्तो तो दोस्तो इस video को आप जाद से जादा अपने friends के साथ share करे थाकि उनको भी पता चले कि अब marriage certificate बनाना आसान है दोस्तो तो दोस्तो इस video आपको अच्छा लगा है तो like करे, share करे और subscribe जरूर करे Thank you so much for watching